नमस्कार दोस्तों, काफ़ी बार हमने एक बात आप सभी लोगों से कही है कि डायरेक्ट सेलिंग गाइडलाइन को लेकर बहुत कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप तक पहुंचना इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आप सभी लोगों को एक मेरा वीडियो, मेरा मोबाइल का स्क्रीन शेयर करके आप सभी लोगों को ये डायरेक्ट सेलिंग गाइडलाइन का बारे में जो भी मेमोरेंडम, जिसको बोलते हैं ऑफिशियल मेमोरेंडम, यानी जो गाइडलाइन है उसके बारे में थोड़ा सा इस वीडियो में हम बात करेंगे। आशा करता हूँ आप सभी लोगों को वीडियो बहुत अच्छा लगेगा। हमारे इस चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब करके रखिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों तक तो ज़रूर पहुंचाइए जिनको लगता है ये मेंबर बनाने का स्कीम है, ये चैन मार्केटिंग है, यहाँ लोगों को फंसाया जाता है। इन सभी लोगों तक इस हमारे वीडियो को ज़रूर पहुंचाना आप। अब यहाँ पर बात करते हैं, ये जो गाइडलाइन है इसका मतलब होता है एक दिशा निर्देश। अब यहाँ पर है ये तारीख अभी शुरू हुआ, इसके ऊपर काम शुरू हुआ कि 2014 से लेकर इसके ऊपर काम शुरू हुआ था और फाइनली 9 सितंबर 2016 में ये पूरी तरीके से अप्रूवल होकर पहली बार आया और उसके बाद अभी 2022 के एंड में इसका गवर्नमेंट लॉ भी जनरेट हुआ है। तो कुछ बातें एज ए डायरेक्ट सेलर आपको भी पता होनी चाहिए और जो डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री को कहीं ना कहीं नकारात्मक एंगल से देखते हैं, निगेटिव फेज में देखते हैं, उन सभी लोगों को इन बातों के ऊपर ध्यान देना जरूरी है, क्योंकि हमारी सरकार, भारत सरकार क्या कहती है ये आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं। तो देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे लिखा है official memorandum subject advisory to state government union territories on model of direct selling guideline, model guideline, model guideline on direct selling. ये कृषि भवन न्यू दिल्ली में जनरेट हुआ है 9 सितंबर को। यहाँ पे लिखा है the inter ministerial committee was constitute of the government to look in the matter concerning the direct selling industry, consisting to representative from Ministry of Department, Ministry of Finance and the Department of Industrial Policy and Promotion, Department of Legal Affairs, Department of Information Technology, Ministry of Corporate Affairs, and beside the representative of state government of Delhi, Andhra Pradesh, Kerala और consultation with stakeholder were also held. इसका मतलब है दोस्तों, यहाँ पर कहा जा चुका है कि ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो गाइडलाइन दी जा रही है, इसका हम दिशा निर्देश पूरी तरीके से कौन-कौन सी इस इंडस्ट्री के साथ, डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के साथ, इनको हम पूरी तरीके से हम आगे इसको सभी स्टेट तक इसको पहुंचाना जाना ज़रूरी है। नंबर टू में लिखा है based on the deliberation of the inter ministerial committee and consultation with the stakeholder, the model guideline of direct selling have been formulated. State government may kindly take necessary action to implement the same. मैंने इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने के लिए हमारी भारत सरकार ने सारे स्टेट गवर्नमेंट को ऑर्डर्स दिए गए हैं। It is Envisaged the in the guideline that the state government will set up the mechanism to monitor, supervise the activity of direct sellers, direct selling entity regarding compliance of the guideline of the direct selling. यहाँ पर गवर्नमेंट को ये मैकेनिज्म ये मॉनिटर करने के लिए और इस सारी एक्टिविटीज़ को सुपरविजन करने के लिए इसका दिशा निर्देश दिया गया है। तीसरा पॉइंट है, any direct selling entity conducting direct selling activities shall submit an undertaking to the Department of Consumer Affairs within 90 days stating that it is a compliance with this guideline and shall also provide detail of the incorporation. क्या बात है दोस्तों। दोस्तों गवर्नमेंट गाइडलाइन यानी इसको बोला जाता है कि IDSA, Indian direct selling association, world federal direct selling association और जितने भी DIRECT SELLING INDUSTRIES के अंदर वर्ल्ड प्लेयर्स होते हैं उन सभी लोगों का साथ दिशा और इनके सभी लोगों का यानी डायरेक्ट सेलिंग चेयरमैन्स होते हैं, कई सारी जगहों पर इन सभी लोगों से डिस्कस करके इसका एक पावरफुल तरीके से दिशा निर्देश दिया जाता है ताकि किसी भी तरीके से मिसलीडिंग या मिस, जिसको बोलते हैं रोलिंग, मनी रोलिंग या स्कैम या स्कीम कोई भी नहीं चला पाए और बहुत आसान तरीके से डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री को भी जस्टिफाइड मिल जाए और एक अच्छी तरीके से बिजनेस का एक सिस्टम पूरे भारत में इसको पहुंचाया जाए। ये जो देखा जा रहा है to achieve, to all chief secretary to of state administrator, मतलब जितने भी स्टेट के जितने भी चीफ सेक्रेटरीज हैं उन सभी को भेजा जाएगा। ये copy for kind information prime minister office में दिया गया है, नीति आयोग को सीईओ उनको भी दिया गया है, department of finance service, department of industry policy promotion, department of legal affairs, department of information technology, minister of corporate affairs, इन सभी लोगों तक इसका एक एक कॉपी भेजा गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं गाइडलाइन के अंदर क्या-क्या निकल कर आ रहा है। और आज तो कम से कम अपना ढक्कन ज़रूर निकाल दीजिएगा ताकि आपको पता चले कि इसके ऊपर भारत सरकार भी पूरी तरीके से ध्यान दे रही है और भारत सरकार ने भी इसका एक अपनी तरफ से दिशा निर्देश दिया है। और आज की तारीख में यह सेंट्रल गवर्नमेंट के गैजेट के अंदर भी डायरेक्ट सेलिंग का एक प्रोफेशनल वे में बिजनेस के नाम पर इसका उल्लेख आया है। यानी आप लोगों को अपने आगे के जनरेशन टू जनरेशन का भी आप आगे जाके एक अच्छा बिजनेस डेवलप कर सकते हैं। Advisory to state government, union territories model framework of guideline of direct selling. This guideline may be called by the direct selling guideline 2016. These are issued as a guideline guiding principle of the state government to consider regulating business, direct selling and multi-level marketing and strengthen the existing regulatory mechanism on direct selling MLM.
और preventing fraud and protecting the legitimate rights and interested of consumers. ये ग्राहकों को प्रभावित करने वाली इंडस्ट्री है दोस्तों, यानी कंज्यूमर से ही साथ ये आगे बढ़ती है इंडस्ट्री डायरेक्ट सेलिंग। तो इसकी वजह से इसके अंदर किसी भी तरीके का illegal activity, fraud, money rolling या मनी स्कैम इस तरीके से ना हो, इसके लिए इस गाइडलाइन को पूरी तरीके से सभी लोगों को फॉलो करने के लिए दिशा निर्देश दिया गया है। अब यहाँ पर कुछ क्लॉज नंबर वन है, पहला डेफिनेशन है, in this guideline unless the otherwise required. यहाँ पर डेफिनेशंस बताए गए हैं। Act means consumer protection act 1986, मतलब एक्ट हम बोलते हैं ना कायदा, कानून। Consumer shall have the same meaning as provided under the Consumer Protection Act 1986. Prospect means the person to whom an offer or a proposal is made by the direct seller to join the direct selling opportunity. Prospect हम कहते हैं ना हमेशा, प्रोस्पेक्ट का मतलब होता है कि एक ऐसा व्यक्ति, संभाव्य ग्राहक जो आगे जाके या तो कंज्यूमर बनते हुए आगे जाके डिस्ट्रीब्यूटर बनता है, एक डायरेक्ट सेलिंग अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करता है। चौथा पॉइंट है, direct selling means person appointed as authorized directly और indirectly by the direct selling entity. Direct selling entity का मतलब होता है डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज के द्वारा जो एक ऐसा व्यक्ति जिसको एज अ एग्रीमेंट के साथ इसको डायरेक्टली इनडायरेक्टली अथोराइज किया जाता है, अपॉइंट किया जाता है, उसको डायरेक्ट सेलर कहा जाता है। Through a legally enforceable written contract to undertake direct selling business and principle of the principal to principal basis, मतलब एक लीगल कॉन्ट्रैक्ट के साथ इनका डॉक्यूमेंटेशन रजिस्ट्रेशन करके इनको डायरेक्ट सेलर का करार दिया जाता है, नाम दिया जाता है। Network of direct selling means network of direct sellers at different level of distribution who may recruit और introduce to sponsor further level of direct sellers who they them support. Means network of direct selling, हम नेटवर्क वर्ड इस्तेमाल करते हैं ना, what is mean by network, तो यहाँ पर लिखा गया है कि direct seller at referenced level of distribution who may recruit और इंट्रोड्यूस स्पॉन्सर, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप स्पॉन्सर करके जो लेवल से इंक्रीज करते हैं, टर्नओवर को बढ़ाया जाता है, सेल्स टर्नओवर को बढ़ाया जाता है, वो एक अपने आप में एक नेटवर्क कहलाता है, उसको network. Explanation, network of direct selling shall means any system of distribution और marketing adopted by the direct selling entity. Direct selling company के द्वारा जो डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम बनाया जाता है, जो एक हिराची बनाई जाती है, उसको नेटवर्क कहा जाता है। Direct selling entity to undertake direct selling business and shall include the multi level marketing method और डिस्ट्रीब्यूशन।
छठा पॉइंट है direct selling means marketing, distribution and sale of good, providing of service as a part of network of direct selling other than under a pyramid scheme. मतलब डायरेक्ट सेलिंग का मतलब होता है कि एक ऐसी मार्केटिंग है जिसको डिस्ट्रीब्यूशन यानी यूनिक प्रोसेस होती है जो कि किसी प्रोडक्ट की या सर्विसेज की डिस्ट्रीब्यूशन करेगी अपने साथ जुड़े हुए वितरकों का एक संगठन यानी नेटवर्क बनाकर, ना कि कोई पिरामिड स्कीम को चलाकर। Provided that the such sale of good or services occur otherwise than through permanent retail location to the consumer, generally in their house or their workplace, or their explanation and demonstration of such good and services as a particular price. मतलब इस व्यवसाय को कोई भी बंदा अपने प्रोडक्ट यानी उत्पाद और सर्विसेज को लोगों तक पहुंचाने के लिए अपने घरों के द्वारा शुरू कर सकते हैं, अपने वर्क प्लेस के द्वारा शुरू कर सकते हैं, या फिर किसी न किसी डिमॉन्स्ट्रेशन के साथ इसको शुरू किया जा सकता है। सात नंबर का पॉइंट है direct selling entity means an entity not being engaged in pyramid scheme. Direct selling entity मतलब डायरेक्ट सेलिंग जो कंपनी होती है, इसका मतलब होता है ये कोई पिरामिड स्कीम के साथ एंगेज ना हो। Which seller which sales or offer to sales good or service through a direct seller. Provided that direct selling entity does not include any entity or business notified otherwise the government for the said purpose from the time to time. मतलब यहाँ पर कहा गया है कि किसी भी पिरामिड स्कीम, स्कैम या मनी रोलिंग का जो ट्रोल, मनी ट्रोलिंग या मनी रोलिंग सिस्टम होती है, वहाँ पर ना कोई प्रोडक्ट ना सर्विस को दिया जाता है, बल्कि लोगों के रिक्रूटमेंट के साथ पैसा जोड़ा जाता है। सिर्फ रिक्रूटमेंट, ना ही प्रोडक्ट का सेल्स हो रहा है, ना ही किसी तरीके का टर्नओवर है, तो वहाँ पर ये एक इलीगल पिरामिड स्कीम भी कहा जाता है। पिरामिड का मतलब ये भी होता है कि कहीं ना कहीं पे आपका एक दो मेंबर करो, दो का चार होगा, चार का आठ होगा, आठ का सोलह होगा, इस तरीके से कंडीशन बेस पर काम करना, यानी एक डिस्ट्रीब्यूटर को अपने रूप में कोई भी प्लेसमेंट करने का अधिकार ना होना, उसको कहते हैं पिरामिड स्कीम के जैसा काम शुरू है। तो मतलब आप किसी को प्लेसमेंट करें तो उसका पूर्ण अधिकार एक डायरेक्ट सेलर के पास होना चाहिए, ना कि किसी कंप्यूटर का सिस्टम के पास होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। आठवां point, good means goods means, हाँ प्रोडक्ट इसके बारे में यहाँ पे बोला है। गुड्स मीन्स ऐसा good define in the sales of goods act 1930 and service means service as a define as the consumer protection. Okay, ये तो डेफिनेशन बताई जा रही है, प्रोडक्ट का मतलब क्या है, डायरेक्ट सेलिंग का मतलब क्या है, प्रोस्पेक्ट का मतलब क्या है, सेलेबल का मतलब क्या है, कूलिंग ऑफ पीरियड का मतलब क्या है। Cooling off period means the duration of time counted from the date when the direct seller and direct selling entity enter the agreement. Okay, ये कूलिंग पीरियड होता है जब आप एक डिस्ट्रीब्यूटर के तौर पर, अ, इस इंडस्ट्री में ज्वाइन करते हैं एग्रीमेंट करके under the clause 4 and the ending with the date on which the contract is to perform and within which the direct seller may Repudiate the agreement without being subject or penalty for breach of contract. Okay, ये कूलिंग, कूलिंग पीरियड कहा जाता है, यानी जब से हमने ज्वाइन किया तब से लेकर डायरेक्ट सेलर में repudiate agreement without being subject to penalty breach of contract. Agreement clause 4 ending और date. Okay, when the direct seller and direct selling entity enter into the agreement under the clause, under the clause 4 पढ़ना पड़ेगा इसको proper. Direct seller appointed authorized indirectly entity legally enforced contract undertaken direct seller. Okay, ये कूलिंग पीरियड होता है, वो उतना ज़्यादा मुझे नहीं ज़रूरी लग रहा है। Pyramid scheme means multi layer network of subscriber to scheme form by the subscriber enrolling one or more subscribers in order receive any benefit directly or indirectly as a result of enrollment, action or performance, additional subscriber to the scheme, the subscriber enrolling further subscriber occupying higher position and enrolling subscriber lower position. Thus with the successive enrollment they form multi-layer network for subscriber. Provided that the above definition of pyramid scheme shall not apply to a multi-layer network of subscriber to a scheme formed by a direct selling entity which consists a subscriber enrolling one or more subscriber in or under to receive an benefit directly or indirectly, where the benefit is as result or sales of goods and service by subscriber. मतलब किसी भी तरीके का प्रोडक्ट और सर्विस का बेचा जाना और उसका एक सेल्स का टर्नओवर होना, उसका सेल्स का वॉल्यूम जनरेट होना और उस सेल्स वॉल्यूम पर ही पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन होना, यही इसका लीगलिटी का लाइसेंस है। अदरवाइज इसको सभी तरीके से पिरामिड स्कीम में माना जाएगा। It has no provision that direct seller will receive remuneration of incentive for the recruitment and enrollment of new participant. इसका मतलब पहला यह है कि कोई भी किसी तरीके से यह प्रोविजन नहीं रहेगा कि कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर डायरेक्ट सेलर सिर्फ लोगों का एनरोलमेंट या रिक्रूटमेंट करके पैसा कमाए, और ऐसा किसी भी तरीके से प्रैक्टिस आप नहीं कर सकते सिर्फ एनरोलमेंट के ऊपर। मतलब इसको हेड हंटिंग प्लान भी कहते हैं, इसको मनी रोटेटिंग भी कहते हैं। मतलब सिर्फ लोगों को जोड़ते रहो, जोड़ते रहो और पैसा आते रहेगा, जोड़ना बंद, पैसा आना ही बंद। तो ये एक अलग तरीके से स्कैम कहला सकता है। It does not require participant to purchase good और सर्विस। हो यस, दूसरा पॉइंट है कि वहां पर डिस्ट्रीब्यूटर्स को प्रोडक्ट या सर्विस को परचेस करने का रिक्वायरमेंट नहीं है, ऐसा बोला जाता है। ये पिरामिड स्कीम के अंदर आता है। आपको कुछ बेचना नहीं है, आप सिर्फ इतना पैसा लेकर आइए, ये कहना मतलब भी एक पिरामिड स्कीम है। आगे बढ़ते हैं, मतलब कुछ भी नहीं करने से पैसा आएगा ऐसा अगर कोई बोलता है तो बोलना ये रॉन्ग नंबर है। ओके, आगे बढ़ते हैं।
For in amount and excess amount which such good service can be expected to be sold, resold or consumer. For quality of good services that exceed an amount that can expected to be consumed by, sold or resold to consumers. यहाँ पर यह कहा है कि किसी भी रूप में आपको किसी ना किसी प्रोडक्ट और सर्विसेज का इस्तेमाल करके ही इस इंडस्ट्री के साथ आगे बढ़ना चाहिए और आपका सेल्स जनरेशन या फिर आपका सेल्स वॉल्यूम जनरेशन के ऊपर ही आपको किसी ना किसी रूप से इंसेंटिव आना चाहिए। तो आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको, बहुत आसानी से समझाने की कोशिश तो कर रहा हूँ। तो ये तो बहुत सारे लीगल और इलीगल वर्डिंग होता है ना, तो उसको प्रॉपर तरीके से समझना भी ज़रूरत है। तीसरा पॉइंट है, it does not required participant to pay entry registration fee, cost of sales, demonstration equipment, material, fees and related to participation. ये जो पिरामिड स्कीम का मतलब क्या है कि किसी भी रूप में अगर कोई एंट्री रजिस्ट्रेशन फी, जिसको बोला जाता है कि सर रजिस्ट्रेशन के तौर पर आपको तीन हज़ार रुपये पे करने पड़ेंगे या फिर आपको रिन्यूअल फी पे करनी पड़ेगी या कोई ना कोई एंट्री फीस के अंदर है और उसका कुछ भी आपको बेनिफिट नहीं मिल रहा है, तो कोई भी डायरेक्ट सेलर कंपनी या डायरेक्ट सेलिंग कंपनी किसी भी रूप में सिर्फ रजिस्ट्रेशन के नाम पर किसी भी रूप में किसी से फीस नहीं ले सकती है। ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट होना चाहिए, यानी एनरोलमेंट होना डिस्ट्रीब्यूटर को डिस्ट्रीब्यूटर को आगे लेकर आने के लिए किसी भी तरीके से वहाँ पर फ्री में होना बहुत इंपॉर्टेंट रखा गया है। Okay, it provide participant with return contract. Yes, document और कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए आपका, जो भी लीगल डॉक्यूमेंट्स है वो सारे डॉक्यूमेंट आपको कंपनी को प्रोवाइड करने हैं, तब जाके आपका एक कॉन्ट्रैक्ट होता है as a direct seller. It's allow provide for participant in a reasonable cooling off period to participant और cancel participation in the scheme, receive a refund और reconsideration given to participation in the operation. एक इंफॉर्मेशन बताया जा चुका है, जिस दिन डायरेक्ट सेलर ज्वाइन होता है उसके बाद एक कूलिंग पीरियड होता है, उस कूलिंग पीरियड के बीच में आप कैंसिल भी कर सकते हैं और अपना आप डिसीजन भी चेंज करके इसको वे ऑफ भी कर सकते हैं, गिव अप भी कर सकते हैं। बट इसकी नौबत तो शायद मुझे कभी नहीं लगता है किसी को आती हुई, वैसे भी रजिस्ट्रेशन फ्री हो जाता है, तो किसी भी तरीके से रजिस्ट्रेशन कॉस्ट ही नहीं ली जाती है, तो इसका रिटर्न करने का कोई सवाल ही नहीं है। फिर भी आगे लिखा है, it allows to provide as a buyback repurchase policy currently marketable goods and services. मतलब इसको बोलते हैं मनी बैक गारंटी या बायबैक पॉलिसी। अगर किसी ने कोई उत्पाद परचेस किए हैं और 30 दिन के अंदर अगर वो प्रोडक्ट के अंदर उनको लग रहा है कि मुझे इस बिजनेस के आगे साथ आगे नहीं बढ़ना है, तो 30 डेज का कुछ पीरियड होता है, इट्स कॉल्ड कूलिंग पीरियड होगा। इट्स 30 डेज के अंदर उन लोगों को अपना प्रोडक्ट को सेलेबल फॉर्म के अंदर, मतलब प्रोडक्ट को डिस्टर्ब नहीं किया है, पैकिंग को डिस्टर्ब नहीं किया है, बट उस प्रोडक्ट को आप वैसे के वैसे वापस करके अपना पैसा वापस लेकर और आप इसको बायबैक मनी बैक पॉलिसी का फायदा ले सकते हैं।
तो ये भी एक चीज़ होता है जिसके अंदर कई कंपनी होती है जो कि पॉन्जी होती है, स्कैम चलाती है, वो बायबैक पॉलिसी नहीं रखती है। क्यों? क्योंकि उनको तो मनी रोलिंग और मनी ट्रोलिंग करना है, इसलिए नीचे का पैसा ऊपर, उसके नीचे का पैसा उसके ऊपर, वही से पैसा लिया जा, दिया जा रहा है, तो वो कंपनी क्यों किसी का पैसा वापस देगी? मनी बैक पॉलिसी वहाँ पे होती नहीं है। अगर किसी कंपनी के पास मनी बैक या बायबैक पॉलिसी नहीं है तो वो रॉन्ग नंबर है, स्कैम है, हो सकता है ये। It establish, uh, establish grievance redressal mechanism for consumer, more particular described in clause number 7. Okay, explanation है for the purpose of the provision material terms and shall means buyback repurchase policy. Okay, 12 number, money circulation scheme has the same meaning as a defined under the Price Chit Money Circulation Banning Act 1978. Money circulation scheme का मतलब पैसा का ही पैसे से रोल करके वहाँ से ही पैसा लेकर वहाँ से ही पैसा देना, कोई प-, अलग तरीके से सेल्स नहीं है, री-, कोई प्रोडक्ट का उत्पाद का किसी तरीके का सर्विस का रिपर्चेसिंग प्रो नहीं है, तो वो मनी बैक में, सॉरी वो म-, मनी रोलिंग सिस्टम या price chit money circulation banning act में आता है। Remuneration system means the system followed by the direct selling entity to compensate the direct sellers which illustrate the mode of sharing of incentive. उसको रिम्यूनरेशन सिस्टम कहते हैं। आपने देखो ना मार्केटिंग प्लान या बिजनेस प्लान के अंदर एक रिम्यूनरेशन म्हणजे काय, आपको कौन-कौन से रूप में किस किस तरीके से आपको इंसेंटिव, प्रॉफिट, कमीशन आते रहेंगे और उसके लिए आपको क्या करना होता है वहाँ पर वो लिखा होता है प्रॉपर तरीके से, उसको रिम्यूनरेशन सिस्टम। चौथा फोर्टीन पॉइंट देखते हैं, state include a union territory. Okay, clause number 2, condition of the setting up direct seller business. Every direct seller entity in intending to carry out direct seller business subsequent to the publication of the notification in Gazette shall within 90 days comply with the following set of the condition for the conduct of direct selling business. It shall first be a registered legal entity under the law of India. Legal entity मतलब आपका पैन कार्ड, आपका एक एड्रेस प्रूफ, आपका एक, अ, एड्रेस प्रूफ, आइडेंटिटी प्रूफ और पैन कार्ड, ये सारी चीज़ें लीगल डॉक्यूमेंट हैं। Aadhaar card, PAN card, photo, वो आपको रजिस्टर्ड करने के लिए, रजिस्ट्रेशन करने के लिए, लीगल एंटिटी को पूरा करने के लिए डॉक्यूमेंट देना पड़ता है। दूसरा, provide a mandatory orientation session to all prospective direct seller, providing fair accurate information all prospect and destination operation including the but not limited to the remuneration system, expected remuneration for newly recruited distributors और डायरेक्ट सेलर्स। इसका मतलब होता है कि अगर कोई डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी के साथ जुड़ना चाहता है या जुड़ रहा है, उस समय पे उस डिस्ट्रीब्यूटर को या उस प्रोस्पेक्ट को, प्रोस्पेक्ट वर्ड सही रहेगा, उस प्रोस्पेक्ट को कंपनी के द्वारा या डायरेक्ट सेलर्स के द्वारा पूरी जानकारी दी जाए कि किस तरीके से रिम्यूनरेशन प्लान है, कैसे इंसेंटिव मिलेंगे, ये सारी इंफॉर्मेशन दी जाए।
Provide accurate and complete information to prospective existing direct sellers concerning the reasonable amount of the remuneration opportunity and related right and obligations. सभी तरीके के राइट, ऑब्लिगेशन, कंडीशन, सारी बातें प्रॉपर तरीके से बताई जानी चाहिए। Pay all due to the make hold, withholding from direct seller in a commercially reasonable manners. पांचवा पॉइंट है notify and provide a full refund of buyback guarantee to the every direct seller on the reasonable commercial terms which can be exercise within a period of 30 days. जो कि अभी मैंने बात किया था, ऊपर भी लिखा हुआ है, यहाँ पे भी वही पॉइंट फिर से है कि आपको बायबैक गारंटी 30 दिन के अंदर वापस कर दे, देने का कंपनी के पास प्रोविजन हो। Notify and provide to the every direct seller cooling period, cooling off period which entities entitle such direct seller to return any good service purchased by the direct seller during the cooling period. ये कूलिंग पीरियड कहा जाता है कि उसके बीच में, जैसे 30 दिन का क्या होगा, ये कूलिंग पीरियड है, और कूलिंग पीरियड के बीच में कोई भी एक डायरेक्ट सेलर्स या कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर अपने प्रोडक्ट को वापस करके बाय बैक कर सकता है। The promoter of the key management personnel should not have been convicted of any criminal offences punishable with imprisonment in last 5 years by any court of competent or or jurisdiction. Promoter or key management personnel should not have been convicted any criminal offense. Direct seller के बारे में या डायरेक्ट एंटिटी के बारे में कि किसी भी तरीके का उनके खिलाफ कोई भी क्रिमिनल पनिशमेंट एक्टिविटी नहीं हो। It shall have an office with identified jurisdictions of its operation in the state of enable the consumer and direct seller to acquaint themselves with the price of product, return और replacement of product, efficient delivery of product. वो बार बार एक ही बात आ रही है, यानी प्रोडक्ट को बाय बैक करना। Clause 3, condition और conduct of direct selling business. Every direct selling entity shall comply with the following condition. It shall be the owner. Condition और conduct of direct selling business. Direct selling business को कंडीशंस और कंडक्ट करने के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन यहाँ पे गाइडलाइन के द्वारा। इट शाल बी ओनर, वो एक ओनर होना चाहिए। होल्डर लाइसेंस और of a trademark, service mark और any other identification mark which identifies the entity with the goods to be sold और सप्लाइड और the services to be rendered. वो एक ओनर होना चाहिए और उनके पास वो अथॉरिटी होनी चाहिए वो प्रोडक्ट को लोगों तक पहुंचाने के लिए। इट शैल इशू, मतलब ये किसके लिए, डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस को स्टार्टअप करने के लिए। अगर कोई कंपनी इसको स्टार्ट करना चाहती है तो ये डायरेक्ट सेलर के लिए नहीं है, डायरेक्ट सेलिंग ओनर्स के लिए है।
It shall issue proper identity document of its direct sellers. It shall maintain proper record either manual or electronic of their business dealings with complete detail of the good, service, terms and contract, price, income plan, detail of the direct seller including but not limited to enrollment, including but not limited to enrollment, termination, activities और status, active status and earning etc. ये पूरी जानकारी आपको देनी चाहिए उन पेपर्स और डॉक्यूमेंट्स के माध्यम से कि आप कितने तरह से इनकम दे रहे हैं, क्या-क्या है, इनकम के प्लान क्या है, डिटेल ऑफ डायरेक्ट सेलर्स क्या है आपके साथ आने वाले। फिर आपका एनरोलमेंट के ऊपर सिर्फ पैसा ना हो, कोई भी लिमिटेड टू एनरोलमेंट नहीं होना चाहिए। और प्रोडक्ट और सर्विस आप क्या दे रहे हैं उसका कॉन्ट्रैक्ट आपके पास क्या है, प्राइस और इनकम क्या क्या है, टर्मिनेशन का सिस्टम क्या क्या है, एक्टिव स्टेटस और अर्निंग का सिस्टम क्या है, पूरी जानकारी आपको देनी पड़ेगी। Every direct selling entity shall maintain a register of direct seller wherever relevant details of the each enrollment direct sellers shall be updated and mentioned. Every direct seller entities shall maintain a register of direct seller wherein in relevant detail of the each enrollment direct seller shall be updated and maintained. सभी तरीके का जितने भी डायरेक्ट सेलर, अ, उस डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी के साथ जुड़ रहे उसकी पूर्ण रूप से डिटेल लेकर वो कंपनी, अ, वो क-, सरकार की तरफ दिया जाए। The details of direct seller shall include not be limited to verified proof. देखो यहाँ पे लिखा है proof of address, proof of identity and PAN card. मतलब डिटेल्स ऑफ डायरेक्ट सेलर, ये कोई भी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी डिस्ट्रीब्यूटर की तरफ से एक एड्रेस प्रूफ, एक आइडेंटिटी प्रूफ और एक पैन कार्ड ये जरूर लेनी चाहिए। It shall maintain proper and updated website with all relevant details. ये सारी जानकारी आपकी वेबसाइट पर डिटेल होनी चाहिए, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, मैनेजमेंट की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, प्रोडक्ट क्वालिटी सर्टिफिकेट होनी चाहिए, प्राइस कॉम्पिटिटिव प्लान होना चाहिए, टर्म्स और कॉन्ट्रैक्ट, डायरेक्ट सेलर कंप्लाइंट, रिड्रेसल मैकेनिज्म, ये पूरा marketing plan, remuneration income system, direct seller consumer affairs, ये सारी चीज़ें। The website should be have space और रजिस्टरिंग कंज्यूमर कंप्लेंट्स, यस, तो वेबसाइट के अंदर वो भी एक जगह होनी चाहिए, स्पेस होना चाहिए कि कोई भी कंज्यूमर अपनी कंप्लेंट को इसी वेबसाइट के माध्यम से दर्ज कर पाए, डायरेक्टली ईमेल या किसी भी माध्यम से कंपनी के साथ कनेक्ट हो पाए, तो वो सारी जानकारी वहाँ पर वेबसाइट पर मौजूद हो। It shall provide to all direct seller their periodic account information concerning applicable sales, purchase details, earning commission, bonus, otherwise relevant data according to agreement with the direct seller, all financial dues paid by any withholding made in commercially reasonable manners. ये पूरी जानकारी Details of sales, details of purchase, details of earning, details of commission, details of bonus, relevant to data, agreement data, ये सारा डेटा कंपनी को प्रोवाइड करना पड़ेगा। It shall monitor, देखो अभी इतना आसान नहीं है किसी को नेटवर्क मार्केटिंग शुरू करना, इन सारी चीज़ों को वो दिशा निर्देश के द्वारा फॉलो तो करना ही पड़ेगा। और इसलिए बहुत सारे जो भी पॉन्जी स्कीम करते थे, जो भी एक कुछ चार दस लोग मिलकर नेटवर्क मार्केटिंग को कोशिश करते थे चलाने का, उसमें कुछ भी देखा नहीं जाता था, किसी तरीके का प्रावधान नहीं था, गवर्नमेंट का कोई इसके अंदर हस्तक्षेप नहीं था। अब वो नहीं होगा। अब ये अच्छी तरीके से प्रोफेशनल हो चुका है और आप लोगों के लिए एक अलग रूप से एक गवर्नमेंट का प्रोटेक्शन मिल रहा है और इसको प्रॉपर तरीके से गवर्नमेंट मॉनिटर भी करेगा और इसके ऊपर गवर्नमेंट की तरफ से ही फिल्टर लगाया जाएगा कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है। सही है ना? It shall provide all the direct seller their periodic government झालं है, हो गया। It shall monitor the value of the purchase of all its direct seller, monitor the value of the purchase of all its direct seller distribution on a monthly basis. Once a purchase value across the VAT threshold, it must be intimate the direct seller distributor to pay the VAT. मतलब वो जो टैक्स, जीएसटी, वैट ये जो भी है वो तो डायरेक्ट सेलर को पे करना पड़ेगा, या जो भी कमीशन आ रही है उसके अंदर से टीडीएस कट होगा ही। अच्छा, सेवन पॉइंट है, direct selling entity shall not, direct selling entity shall not, ये डायरेक्ट सेलिंग कंपनी और ओनर के लिए है। यूज और मिसलीडिंग, डिसेप्टिव और अनफेयर रिक्रूटिंग प्रैक्टिस, किसी भी तरीके से गलत लोगों, गलत तरीके से रिक्रूटिंग करना, including miss representation of actual, मतलब जो है उसको मिसप्रेजेंट करके उन्हें किसी को बहुत ज़्यादा आमिष दिखाकर, यानी जो बताया जाता है उससे ही कई गुना ज़्यादा बताकर लोगों को रिक्रूटमेंट करना, बहुत ज़्यादा फॉल्स कमिटमेंट के साथ रिक्रूटमेंट करना, पोटेंशियली सेल्स और अर्निंग, पोटेंशियल सेल्स और अर्निंग, एक्चुअल और पोटेंशियल सेल्स और अर्निंग, एक्चुअली जो आपका पोटेंशियल सेल्स और अर्निंग है उसको नहीं बताते हुए आप उनको सिर्फ क्या करते हैं, ज़्यादा लालच दिखाकर ज्वाइन करवाते हैं, जो कि हो नहीं सकता है। In their interaction with the prospective और existing direct sellers. B point है, make any factual, factual, fact ना, factual representation to a prospecting direct seller that cannot be verified और make any promise that cannot be fulfilled. जो फैक्ट है वही आपको बताना चाहिए रिप्रेजेंटेशन और प्रोडक्ट के माध्यम से। प्रोस्पेक्टिव यानी प्रोस्पेक्ट को वो डायरेक्ट सेलर कंपनी का एक ये इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ना ही किसी तरीके से फॉल्स कमिटमेंट या फिर किसी भी तरीके से उनको गलत जानकारी या ज़्यादा प्रलोभन देकर नहीं लोकर लोगों को साथ में जोड़ना चाहिए।
Present any advantage or direct seller or any prospective direct seller in false deceptive manner. Make or cause or uh, permit to be made any representative relative to its direct selling business, including remuneration system agreement between itself and direct seller or its the good services being sold by itself by the direct seller which is false and misleading. Yes, यही है दोस्तों, बार बार एक बार इन बातों को अच्छी तरीके से घुमा फिरा कर सरकार हमें बताई, बता रही है कि किसी भी तरीके से पूर्ण इंफॉर्मेशन, रिम्यूनरेशन की इंफॉर्मेशन, प्लान और जो भी इंसेंटिव प्लान की इंफॉर्मेशन पूर्ण रूप से डिस्ट्रीब्यूटर को और उसके साथ जुड़े हुए कंडीशंस की इंफॉर्मेशन पूर्ण रूप से एग्रीमेंट करते हुए इन सारे डिस्ट्रीब्यूटर को दी जाए, किसी भी तरीके से फॉल्स और मिसलीडिंग प्रैक्टिस ना करें। ई नंबर का पॉइंट है एंगेज इन और कॉज और permit in conduct that misleading और likely to mislead with regard or any material particular related to the direct selling business, including remuneration system agreement between itself and the direct seller or at the good service being sold by the itself by the direct sellers. Misleading practice नहीं करनी चाहिए, मिसलीड किसी को नहीं करना है, आपको रिम्यूनरेशन एग्रीमेंट ये सारी बातों को फॉलो करना है। यूज और कॉज और permit used fraud, coercion, harassment, unconscionable और unlawful means promoting its direct selling practice, including remuneration system and agreement between itself and the direct seller or its good services by the sold. Oh my God, कितनी बार वो एक ही बात को रट्टा मार के बार बार समझा रहे हैं कि इन चीज़ों को इन मिसलीडिंग प्रैक्टिस मत करिए, जो है वही बताइए, जो एक्चुअल है, जो फैक्ट है, जो आपका कंपनी का सिस्टम में प्लान में दिखाया जाता है, दिया जाता है, वही बताइए कि बताइए, जो नहीं हो सकता उसको बारे में बात मत करिए। Require its direct seller to provide any benefit including entry fees, renewal fees or purchase any sales demonstration equipment, material order participants and its direct selling operations. ये सारी जानकारी कंपनी को, अ, उस, अ, लीगल अथॉरिटी को देना पड़ेगा। Provided in any benefit to any person for introduction or recruitment or any other person direct seller. Require the direct seller to pay any money by way of minimum monthly subscription or renewal charges. So अभी चौ-, चौथे नंबर का क्लॉज देखते हैं, condition of direct selling contract between direct seller and distributor, direct seller और distributor and direct selling entity. एक, अ, कंडीशन क्या-क्या रहेगा एक कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए डायरेक्ट सेलर और डायरेक्ट सेलिंग कंपनी और डायरेक्ट सेलर के बीच में। Every direct selling entity shall execute a contract agreement whether directly or indirectly direct seller before enrollment. किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर का एनरोलमेंट करने से पहले एक एग्रीमेंट फॉर्मेट साइन करना पड़ेगा। The agreement shall be provided as a manner consistent with the section 10 of Indian Contract Act nineteen eighteen eighteen twenty seventy two.
In addition to the right obligation of parties to his agreement under this guideline or any other law in force, parties shall have rights obligation that with right obligation of parties and contract act 1872. The agreement shall be made in writing describing the material terms and participation and all. Not compel with the induce the direct seller to purchase good service is an amount of the exit amount that can be expected to be sold to the consumer with the reasonable period of time. Allow to provide the direct seller reasonable cooling period, cooling period देना चाहिए। Allow for the termination of contract with the reasonable notice, एक नोटिस देनी चाहिए टर्मिनेशन करने से पहले। In such instances such term, terms whereas the direct seller is found may have made no sales good services provide up to years since the contract was entered into. Allow to provide a buyback policy. Okay, clause number 5, certain obligation of direct seller. Direct seller engaged in direct selling should carry their identity card and not visit the customer premises without prior appointment and approval. मतलब एक डायरेक्ट सेलर डिस्ट्रीब्यूटर को हमेशा अपने पास एक आइडेंटिटी कार्ड को हमेशा कैरी करना होगा और वो बंदा किसी भी व्यक्ति को मिलने से जाने से पहले प्रायर अपॉइंटमेंट ले। At the initiation of sales representative without request truthfully clearly identify themselves, अपने बारे में पूर्ण पूर्ण रूप से पहचान पत्र दिखाकर आप अपनी पहचान बता सकते हैं। The identity of the direct selling entity, आपकी इस डायरेक्ट सेलिंग कंपनी के साथ आपकी आइडेंटिटी क्या है उसके बारे में पूर्ण रूप से जानकारी दीजिए। The nature of the goods and service, आपका प्रोडक्ट का क्या बेनिफिट्स और नेचर्स है, क्या फ़ायदा है, सोल्ड और पर्पज क्या है इसका परचेस और सोल्डिंग कर रहे हैं यानी सेल्स करने का मकसद ऑफ, ये सारी जानकारी प्रोस्पेक्टिव यानी कंज्यूमर को देनी चाहिए। Offer prospective consumer accurate and complete explanation and demonstration of goods and services, price, credit terms, terms of payment, return policy terms and guarantee after sale service. मतलब एक कंज्यूमर को पूर्ण रूप से सारी जानकारी देकर ही आपको प्रोडक्ट या सिस्टम को समझाना चाहिए। Provide the following information to the prospect consumer and limited to sales, namely name, address, registration number, enrollment number, identity proof number, telephone number, direct seller and details of the direct selling entity. ये सारी जानकारी तो हमारे पास होती है और इसको हमें कस्टमर को देना चाहिए। Description of the good and servicing of the to be supplied, जो आपको कंपनी की तरफ से पूर्ण जानकारी आ रही है उसको प्रॉपर तरीके से दिया जाए। Explain to the consumer about the good return policy, क्या है money back guarantee, buy back guarantee, उसके बारे में एक्सप्लेनेशन दीजिए। The order date, the total amount The order date the total amount to be paid by the consumer along with the bill and receipt. Proper तरीके से कंज्यूमर्स को बिल रिसिप्ट के साथ ही आपको प्रोडक्ट ऑर्डर देनी चाहिए। Time and place of inspections of sample delivery of good, information of his right to cancel the order और return the product, refund the sum paid. मतलब इनको वो जानकारी भी पूरी देनी चाहिए कि अगर आप ये प्रोडक्ट को लेने के पश्चात अगर आप संतुष्ट नहीं हैं, मतलब क्या है, प्रोडक्ट को आपने ना फोड़ा है ना ही इसका पैकेज डैमेज किया, ये सेलेबल कंडीशन के अंदर प्रोडक्ट है, प्रॉपर वही का वही पैकिंग वैसे के वैसे हैं, और फिर आप उस उत्पादों को यूज़ करना नहीं चाहते हैं तो तीस दिन के अंदर इसको बाय बैक करिए। सिक्स पॉइंट है, डायरेक्ट सेलर शैल नॉट, अच्छा ये डायरेक्ट सेलर ने नहीं करना चाहिए, shall not use misleading, deceptive and unfair trade practice, किसी भी तरीके से मिसलीडिंग प्रैक्टिस नहीं करनी चाहिए। यूज मिसलीडिंग फॉल्स, यस, जो फॉल्स कमिटमेंट नहीं देना है। डिसेप्टिव, अनफेयर रिक्रूटमेंट प्रैक्टिस, एक डायरेक्ट सेलर ने unfair recruiting practice, illegal recruiting practice नहीं करनी चाहिए, इंक्लूडिंग मिसरिप्रेजेंटेशन और of actual potential of the sales and earning advantage of the direct seller. जो एक्चुअली कंपनी का पोटेंशियल है, जो इनकम का पोटेंशियल है, एडवांटेजेस का पोटेंशियल है, उसको छोड़कर अपने मन से कोई भी फॉल्स कमिटमेंट या मिसलीडिंग नहीं करना है। Make any factual present representation, मतलब पूरी फैक्ट के साथ जानकारी पूरी दीजिए, अपने मन से कुछ मत बताइए। Present any advantage direct seller, any prospective direct seller in the false and और डिसेप्टिव मैनर्स। जो भी चीज़ें हैं वो सारी बातें प्रॉपर तरीके से आपके डिस्ट्रीब्यूटर या कंज्यूमर को पता होनी चाहिए। नोइंगली मेक, ओमिट, एंगेज और कॉज और permit to be made any representation relating to the direct selling operation including remuneration system, agreement between the direct seller entity and the direct seller or the good and services being such by use such directly seller which is false and misleading. Okay. Required encourage direct seller recruit by the first mentioned direct seller to purchase goods and services unreasonably large amount. बहुत ज़्यादा बड़ी आमिष दिखाकर ज़्यादा पैसा ऐंठाने से अच्छा है कि कुछ समय के लिए प्रोडक्ट यूज़ करने के लिए ज़रूर आप अपने कंज्यूमर से जानकारी, आप उनको जानकारी देकर उनके साथ आप एज ए कंज्यूमर बेस उनको क्रिएट करिए। Provide any literature, training materials, restricted collaborator, issuing direct selling entity to prospecting and explanation to Required prospecting existing direct seller and to purchase the literature, training material और सेल्स डेमोन्स्ट्रेशन इक्विपमेंट। सिक्स नंबर का क्लॉज देखते हैं, relationship between direct seller entity and direct seller. The relationship between direct seller entity direct seller shall be determined as per written agreement. ये तो बार बार है, रिटन एग्रीमेंट। दोन, all are the right obligation determine the express terms and condition between direct seller and direct selling. Direct selling entity will be liable to grievance arising of the all of sales. Repo-, responsibility of direct seller entity to monitor and control the practice method and adopted the by the direct selling system. सातवां क्लॉज है conduct of the protection of consumer. Yes दोस्तों, अभी कंज्यूमर का प्रोटेक्शन करने के लिए भी कुछ रूल्स रेगुलेशन यहाँ पर बताए गए हैं कंज्यूमर का प्रोटेक्शन के लिए। देखेंगे मेन चीज़ उन्होंने अभी बताया है कि हमें उन चीज़ों को ज़रूर करना चाहिए जो लीगल हो, अथॉराइज्ड हो और जिसको प्रॉपर तरीके से कंपनी के फैक्ट के अंदर आता है। मिसलीडिंग नहीं करनी है, किसी भी तरीके से गलत काम नहीं करना है। Direct seller and direct selling entity shall take opportunity step to ensure the protection of all private information provided by the consumer. Direct seller and direct selling entity shall take appropriate step to ensure the protection of all private information provided by a consumer. अच्छा, जो भी जानकारी आप एक कस्टमर या प्रोस्पेक्ट कंपनी को दे रहा है उसको प्रॉपर तरीके से प्रोटेक्ट करने का काम, यानी उसको अपने पास ही रखना है, ना कि इस जानकारी को या किसी भी इंफॉर्मेशन को अदरवाइज थर्ड पार्टी के कंपनियों को लोगों तक पहुंचाना या लीक नहीं होना चाहिए। इसकी सर्व रूप से रिस्पॉन्सिबिलिटी कंपनी का रहेगा। Direct seller and direct selling entity shall be guided by the provision of the Consumer Protection Act. पूर्ण रूप से उनको गाइडेंस किया जाएगा, गाइडेंस दिया जाना चाहिए। All companies receive the over phone, email, website, post, walk in should walk in और should have a complaint number और tracing and, uh, tracking the complaint and record time taken for redressal. Every direct selling company shall constitute and grievance, grievance redressal committee Whose composition, nature of responsibility shall include but not limited to the grievance redressal committee shall consist at least three offer officers to a direct selling entity. B. The grievance redressal committee shall address complaint with the information complaint or any location. Okay. Company may be made by one mem- any member of the general public against a direct seller of the company, an employee or any other officer or the entry. All such grievance which be resolved by the Dr. Lim Siow Jin. पांचवा पॉइंट है, the direct selling entity shall provide information to be consumer purchase that shall contain. Okay, वही चीज बार बार आ रही है। The name of the purchaser and seller, but ध्यान दीजिएगा इन बातों पे, बार बार आ रही है, मतलब इनको गवर्नमेंट बहुत अच्छी तरीके से बता रही है कि सारी चीजें आप अपने as a distributor, as a direct seller consumer को बताइए। Name of the purchaser, delivery of the product, procedure returning the product, warranty and money back, buyback policy, good and exchanges, replacement of the product, case of defeat, कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो प्रोडक्ट को रिप्लेसमेंट कैसे होगा, ये सारी बातें। और फिर सेल में can claim, any person who sells the offer sales including any e-commerce platform, marketplace, product services, direct selling entity must have prior written consent from the respective direct selling entity in order undertake at solicit such as a sales offer. किसी भी रूप से आपको ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर अपने प्रोडक्ट को देने से पहले आपको डायरेक्ट सेलिंग कंपनी की परमिशन का ज़रूरत है। वैसे तो इस तरीके का प्रैक्टिस इलीगल और अनएथिकल प्रैक्टिस बोला जाता है, जिसके वजह से डायरेक्टली टर्मिनेशन हो जाता है, यानी कि इसको लाइफ टाइम के लिए उस आईडी को ब्लॉक कर दिया जाता है। क्लॉज नंबर आठ, prohibition of pyramid scheme and money circulation scheme, that is most important also. No person of entity shall promote a pyramid scheme as defined in clause number 1 and 11, 1 oblique 11. Pyramid scheme के बारे में मैंने पहले भी बात किया था, उस तरीके का प्रैक्टिस नहीं करना चाहिए। और enroll any person to such scheme और participant in such arrangement in any manner whatsoever in the grasp of doing direct selling business. मतलब एनरोलमेंट करते वक्त इस तरीके से गलत प्रैक्टिस आपको नहीं करनी है। No person or entity will participate in money circulation scheme As define in clause number one oblique twelve मतलब एक क्लॉज नंबर एक और बारहवां नंबर का पॉइंट है, वहाँ पर इन्होंने मनी सर्कुलेशन बैनिंग एक्ट के बारे में बताया है। तो उस तरीके से उस एक्ट के तहत किसी भी तरीके से गलत प्रैक्टिस नहीं करनी है, मनी रोलिंग नहीं करना है, मनी सर्कुलेशन के इसमें काम नहीं करना है। Direct selling of business opportunities, yes. Clause number nine, appointment of monitoring authority. The nodal department to deal with the issue related to the direct selling will be Department of Consumer Affairs at the Union and the respective state government in state. The state government will also set up mechanism to monitor supervisor. Okay, the nodal department to deal the issue related to direct selling will be Department of Consumer Affairs and the Union and respective state government of the state. Direct selling companies की एक्टिविटीज, डायरेक्ट सेलिंग कंपनी का जो भी है ये जो है उसका कंज्यूमर अफेयर मिनिस्टर के द्वारा या सभी चीज़ों के द्वारा प्रॉपर मॉनिटर और सुपरविजन होगा और इसकी पूरी जानकारी इस लीगल अथॉरिटी को उस कंपनी ने देनी चाहिए। The state government will also set up mechanism, यानी राज्य स्तर के ऊपर, स्टेट के ऊपर जो भी एक लीगल अथॉरिटी होती है वो भी अपने मैकेनिज्म को क्रिएट करके मॉनिटर और सुपरविजन सिस्टम या एक्टिविटीज़ को, डायरेक्ट सेलर की एक्टिविटी, डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज की एक्टिविटी को, डायरेक्ट सेलिंग कंपनी के रिगार्डिंग कंप्लायंस को गाइडलाइन के द्वारा चेक कर सकती है और इसको रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ उसको मॉनिटर किया जा सकता है, सुपरवाइजिंग किया जा सकता है। तीसरा point, any direct selling entity conducting direct selling activity shall submitted and undertaking to the Department of Consumer Affairs stating that it is in compliance with this guideline and shall also provide such a detail of incorporation and other business detail as may be notified from time to time. Company को पूर्ण रूप से अपनी जानकारी और सही तरीके से सारी इंफॉर्मेशन अपने लीगल अथॉरिटीज़ को देना बहुत ज़्यादा अनिवार्य है। तो दोस्तों आप देख सकते हो इतना ज़बरदस्त तरीके से ये जो गाइडलाइन है, इसको गाइडलाइन बोलिए, दिशा निर्देश बोल सकते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस आप कह सकते हैं। तो इसका मतलब ही होता है दोस्तों कि चैन, पॉन्जी और पिरामिड स्कीम जो पहले चला करते थे उसको पूरी तरीके से कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट यानी भारत सरकार के माध्यम से इसको प्रॉपर तरीके से डायरेक्ट सेलिंग गाइडलाइन और डायरेक्ट सेलिंग का लॉ को आज इसके ऊपर पूर्ण रूप से स्टडी करके आपके सामने लाया गया है। तो आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको कम से कम इतना तो क्लैरिटी होना चाहिए कि आप अगर एक डायरेक्ट सेलर हैं, आप अगर एक डिस्ट्रीब्यूटर हैं, तो आपके साथ गवर्नमेंट यानी भारत सरकार का प्रोटेक्शन का पार्ट है। आप एक सही डायरेक्ट सेलिंग कंपनी में है कि नहीं है, इसके बारे में ज़रूर चेक करिएगा।
अगर आप गलत प्रैक्टिस के साथ काम करोगे तो आपके ऊपर अननेसेसरी एक मोटा एक्शन हो सकता है। इसलिए सही की पहचान करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही साथ जो लोग निगेटिव वे में देखते हैं नेटवर्क मार्केटिंग और DIRECT SELLING इंडस्ट्रीज़ को, तो उन लोगों के लिए भी ये पूरी रूप से वीडियो मदद कर सकता है कि भैया अभी आप लोगों को ये जो पहले मिसलीडिंग प्रैक्टिस या किसी ने पहले आपको बुरे अनुभव का ख्याल किया था, आपको बुरे अनुभव आए भी होंगे, कहीं भी भी देखिए हर चीज़ में पहले निगेटिव फेज तो आता ही है, तो उस समय पे निगेटिव फेज में आपको निगेटिव नहीं होना चाहिए, बल्कि आपको इन चीज़ों से सीख कर आगे बढ़ना चाहिए। और कई सारे लोग बोलते हैं कि ये पोंजी होता है, ये चैन मार्केटिंग है, ये मेंबर बनाने की स्कीम है, तो इन सभी चीज़ों में हमें नहीं जाना चाहिए। लेकिन भाई साहब, आज अगर आप चलते चलते आपको कुछ हो जाता है तो ऐसा पैसा आने का या आपके घर में अलग से इनकम सोर्स क्रिएट होने का कोई दूसरा रास्ता आपके पास है? अगर आपके पास वो रास्ता नहीं है तो वो रास्ता आपको तैयार करना चाहिए। साथ ही साथ आपको मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, हर एक व्यक्ति को आगे जाके डायरेक्ट सेलिंग के माध्यम से एक फाइनेंशियल फ्रीडम होने का एक अच्छा मौका प्रदान किया जाता है। यानी इस इंडस्ट्री के माध्यम से आप फाइनेंशियली फ्री हो सकते हैं, टाइम फ्रीडम प्राप्त कर सकते हैं, टूर्स का आनंद ले सकते हैं, बहुत कुछ आपको इसके साथ मिल जाता है। तो जो निगेटिव बिलीफ सिस्टम था आपका पुराना, आज के वीडियो के बाद तो ज़रूर इसके ऊपर गौर करिए और अपने पॉजिटिव बिलीफ सिस्टम को लेकर आइए और एक अच्छी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी का चुनाव करके आप आगे बढ़िए। आप अगर हमसे भी कांटेक्ट करते तो हम भी आपको एक सही डायरेक्ट सेलिंग कंपनी का चुनाव करने में आपकी मदद कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ ये पूर्ण रूप से मैंने पूरी जानकारी देने की कोशिश अभी के इस 50 मिनट के वीडियो में आपको दे दी गई है। तो इस चीज़ों को अच्छे से सीखिए और आप एक सही जगह पर हो और आप एक सही इंडस्ट्री के साथ हो। ये इंडस्ट्री अब की तारीख में देखा जाए तो भारत के अंदर ये 16,000 करोड़ का कारोबार पूरा कर चुकी है, 16,000 करोड़ क्रॉस कर चुकी है। और कल जाके ये इंडस्ट्री पूरी दुनिया में बहुत बड़ी इंडस्ट्री बनती जा रही है और काफ़ी सारे लोगों को करोड़पति बनाने का रास्ता बना सकती है। यानी आने वाले समय पे आप एक मिलेनियर बनने के लिए इस इंडस्ट्री का चुनाव ज़रूर कर सकते हैं और फ्री मैन बनने के लिए तो ज़रूर ही इंडस्ट्री के साथ जुड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़रूर आपको इस वीडियो को काफ़ी सारे लोगों तक पहुंचाना चाहिए और इन चीज़ों को लोगों को एजुकेट करना आज की तारीख में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सरकार की तरफ से क्या गाइडलाइन है, सरकार की तरफ से क्या प्रोविज़न है, सेंट्रल गवर्नमेंट का ऐसे क्या है इसके ऊपर दिशा निर्देश। तो चलिए थैंक यू कहना चाहूँगा आप सभी लोगों को, आपने काफ़ी समय हमारे साथ इस वीडियो के माध्यम से दिया है और कोई सारी बातों को आपने आज से समझ लिया होगा। तो अभी से अपना एक करियर ट्रैक सेट करना शुरू कर दीजिए और एक अच्छी तरीके से आप डिसीजन लीजिए और आगे बढ़िए। Thank you all of you.